बारह जनवरी अठारह वार सोमवार प्रातः छह बजकर उनचास मिनट पर कोलकाता के सिमिलिया मोहल्ले में श्री विश्वनाथ दत्त के घर पर एक बालक ने जन्म लिया, जिसने आगे चलकर संपूर्ण भारत को अपनी प्राचीन गरिमा से अवगत कराया और सारे भारत में अद्भुत शक्ति का संचार किया, जिसे आज सारा विश्व स्वामी विवेकानंद के नाम से जानता है। आज भी वे करोड़ों करोड़ों लोगों के प्रेरणा एवं स्फूर्ति के केंद्र हैं। उठो, जागो और लक्ष्य की प्राप्ति तक लगातार चलते रहो, इस आह्वान से उन्होंने सारे भारत में एक आध्यात्मिक एवं सामाजिक क्रांति का सृजन किया। उस क्रांति का ही परिणाम है कि आज करोड़ों युवा मन आलोकित होकर धर्म और मानव सेवा में तत्पर हैं। समय आगे बढ़ा और फिर आया 12 जनवरी 1955। स्थान था गांव सालपुर, तहसील खैर, जिला अलीगढ़, उत्तर प्रदेश। 50 वर्ष पूर्व श्री चंद्रभान जी गुप्ता तथा श्रीमती संजीवनी देवी के घर एक सुकुमार बालक ने जन्म लिया। इसका नाम रखा गया श्याम। किसे पता था कि सालपुर में पैदा हुआ यह बालक आगे चलकर स्वामी विवेकानंद जी के पथ का अनुसरण करते हुए समाज सेवा का सक्रिय नेतृत्व करेगा। परिवार एवं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के श्रेष्ठ संस्कारों की छाया में बालक श्याम ने तीसरी कक्षा तक की शिक्षा प्राप्त करते हुए अपना बाल्यकाल गांव में ही बिताया। पारिवारिक परिस्थितियों के चलते सन उन्नीस सौ बासठ में श्री चंद्रभान जी तथा बाद में पूरा परिवार मुंबई आ गया। गोरेगांव और कांदिवली में कुछ दिनों तक रहने के पश्चात वे मालाड में स्थायी रूप से बस गए। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यक्रमों में ज्यादा सक्रियता रखने के कारण शीघ्र ही बालक श्याम राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के आदर्श स्वयंसेवक के रूप में विकसित होने लगा। यहीं से प्रारंभ होता है श्याम के जीवन की रथ यात्रा का अश्वमेघ यज्ञ, जिसके होता, उद्गाता, आचार्य एवं यजमान सभी कुछ श्याम हैं। उनकी एक एक आहुति की गंध से समाज का हर कोना सुगंधित, सुवासित और प्रकाशित है। उसी यज्ञ का परिणाम है कि आज श्याम की छवि एक श्रेष्ठ एवं उत्कृष्ट समर्पण की भावना से ओत प्रोत व्यक्ति के रूप में स्थापित हुई है।
श्याम का प्रारंभिक जीवन संघर्षों का दस्तावेज है। कांदीवली में रामनगर चाल के पास के पार्क में बैठकर स्ट्रीट लाइट के नीचे पढ़ाई करते हुए कक्षा में सर्वोच्च अंक प्राप्त करना, संघ की शाखा से व्यक्ति निर्माण तथा संगठन एवं सामूहिक भावना की शिक्षा लेकर समाज की सेवा करना, यह सब कुछ किशोर श्याम के व्यक्तित्व एवं कृतित्व का एक अंग बन गया और इसी तपस्या से डॉक्टर श्याम के जीवन में निरंतर निखार आता चला गया। अपनी योग्यता, मेधा शक्ति तथा कुशाग्र बुद्धि से युवा श्याम वर्ष 1981 में नेत्र चिकित्सक डॉक्टर श्याम बन गए। केईएम से उन्होंने एमबीबीएस, एमएस एवं डीओएमएस की उपाधि प्राप्त की। आज डॉक्टर श्याम अग्रवाल देश के एक सफल एवं कुशल नेत्र विशेषज्ञ के रूप में जाने जाते हैं। 11 दिसंबर 1982 में श्री महेश चंद्र एवं श्रीमती जीवन लता गोयल की सुपुत्री कुमारी इंदु के साथ पाणी ग्रहण संस्कार करके डॉक्टर श्याम ने अपने गृहस्थ जीवन में प्रवेश किया। महाराजा अग्रसेन की शिक्षा का अक्षरश पालन करते हुए एक सादे शालीन समारोह में कुमारी इंदु को अपना जीवन साथी बनाकर समाज के सामने सादगी का एक उच्च आदर्श प्रस्तुत किया। अब डॉक्टर श्याम, जिन्होंने कठिनाइयों के दौर से गुजरते हुए अपना जीवन प्रारंभ किया था, पूरे चाव भाव से तथा अपने व्यक्तित्व के प्रभाव से प्रगति के पथ पर आगे बढ़ने लगे। लेकिन उन्होंने कभी भी परिवार, समाज और राष्ट्र के प्रति अपने कर्तव्य और जिम्मेदारियों का विस्मरण नहीं किया। वे परिवार तथा समाज के केंद्र बिंदु बन गए, परंतु स्वामी विवेकानंद के सिद्धांत और आदर्श हमेशा उनके हृदय में बसे रहे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक डॉक्टर श्याम अग्रवाल ने एक आदर्श समाज सेवक और कार्यकर्ता के रूप में समाज के विभिन्न क्षेत्रों की गतिविधियों में अपने व्यक्तित्व की छाप छोड़ी है। शिक्षा के क्षेत्र में इनका योगदान अविस्मरणीय है। भायंदर के उत्तन में केशव सृष्टि संकुल में स्थापित आवासीय विद्यालय की नींव में डॉक्टर श्याम का पुरुषार्थ परिलक्षित होता है। जब वहां केवल वीरान बियाबान जंगल था, तब डॉक्टर श्याम अग्रवाल ने स्वयं सेवकों के साथ उसमें अपना श्रमदान और अर्थदान किया था। मालाड के कुरार गांव का विवेकानंद विद्यालय अभावग्रस्त, निर्धन एवं बेसहारा परिवारों के बच्चों के लिए बनाया गया शिक्षा का केंद्र है, जिसके पीछे डॉक्टर श्याम अग्रवाल की ही प्रेरणा है। राजस्थान के गांव उदयपुर वाटी में स्थापित आदर्श विद्या मंदिर ग्रामीण क्षेत्र में शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए जागरूक डॉक्टर श्याम अग्रवाल के योगदान को स्वयं ही परिभाषित करता है।
वर्तमान में डॉक्टर श्याम अग्रवाल नव चेतना ट्रस्ट के माध्यम से मालाड में एक श्रेष्ठ शिक्षा संस्थान को स्थापित करने की योजना पर काम कर रहे हैं। शीघ्र ही इस शिक्षा मंदिर का निर्माण कार्य प्रारंभ होगा तथा मुंबई के उपनगरीय रहिवासियों को एक उत्कृष्ट, आधुनिक और भारतीय परिवेश से परिपूर्ण शिक्षा संस्थान प्राप्त होगा। समाज का हर व्यक्ति शिक्षित हो और सेवा भाव से दीक्षित हो, यह डॉक्टर श्याम का सपना है। चिकित्सा के क्षेत्र में डॉक्टर श्याम अग्रवाल का योगदान अभिनंदनीय ही नहीं वरन अनुकरणीय भी है। एक श्रेष्ठ एवं कुशल नेत्र चिकित्सक के रूप में डॉक्टर श्याम की अनोखी छवि है। अपनी व्यस्तताओं और क्लिनिक में मरीजों की लंबी कतार के बावजूद डॉक्टर श्याम नियमित तौर पर झोपड़पट्टी क्षेत्रों, वनवासी तथा सुदूर ग्रामीण इलाकों में नेत्र चिकित्सा शिविरों के माध्यम से समाज सेवा में अपना अनन्य योगदान कर रहे हैं। अब तक देश के विभिन्न भागों में सैकड़ों से अधिक चिकित्सा शिविरों का आयोजन करके लाखों लोगों को दृष्टिदान दे चुके हैं, जो अपने आप में एक कीर्तिमान है और डॉक्टर श्याम के संवेदनशील, सर्वस्पर्शी, सेवाभावी व्यक्तित्व का प्रमाण है। राजस्थान के जिला कोटा में भारत विकास परिषद द्वारा संचालित अस्पताल के निर्माण तथा उसकी व्यवस्था में इनका अनन्य योगदान है। कोटा में ही संघ प्रचारकों के लिए एक विशाल विश्राम गृह का निर्माण करवाकर डॉक्टर श्याम ने समाज को समर्पित किया है। डॉक्टर श्याम के सेवाभावी नेतृत्व के गुणों को देखते हुए महाराष्ट्र सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में इनको हॉपकिंस इंस्टीट्यूट का अध्यक्ष नियुक्त किया था। अपने कार्यकाल के दौरान डॉक्टर श्याम अग्रवाल ने घाटे में चल रहे इस आरोग्य संस्थान को न केवल लाभ कमाने वाले संस्थान में बदला, बल्कि इसकी कार्य प्रणाली में भी आमूल परिवर्तन करके इसको और अधिक जनोन्मुखी तथा कल्याणकारी संस्थान के रूप में परिवर्तित कर दिया। इस दौरान इन्होंने बिच्छू काटने से बचने के लिए टीके तथा पोलियो के टीके का निर्माण अपने इंस्टीट्यूट में शुरू करवाया। सर्पदंश से बचने के लिए बनने वाले टीकों का विस्तार करने के लिए पूना में एक भव्य इमारत भी खड़ी की। समाज सेवा और राजनीति का क्षेत्र भी डॉक्टर श्याम के बहुआयामी व्यक्तित्व से अछूता नहीं रहा है। राजनीति में शुचिता और प्रामाणिकता को सर्वोच्च स्थान देने वाले डॉक्टर श्याम ने समाज और राजनीति में मुख्य भूमिका निभाई है। नगर पालिका से लेकर लोकसभा तक के चुनाव में डॉक्टर श्याम की भूमिका बड़ी अहम और भरोसेमंद रहती है। इसके बारे में भाजपा के ज्येष्ठ नेता श्री राम नाईक का कहना है।
वैसे वो राजनीति में है, लेकिन हमेशा की जो राजनीति होती है, मतलब चुनाव लड़ना, वो चुनावी राजनीति में नहीं है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के मुंबई में जो महत्वपूर्ण, जिनको हम स्तंभ कहे जा सकते हैं, इसमें से Dr. Shyam Agrawal का नाम काफ़ी आगे रहता है प्रमुखता से। हमने उनको कहा था कि आप इतने लोकप्रिय हैं, समाज आपको केवल नेत्र विशेषज्ञ के नाते ही नहीं तो एक सामाजिक कार्यकर्ता के नाते जिस प्रकार से आप गरीबों की सेवा करते हैं, आदिवासी क्षेत्रों में जाकर वहाँ के लोगों के आंखों के ऑपरेशंस करते हैं, ये सारा जो है तो आप चुनाव में खड़े होंगे तो आसानी से जीत जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं राजनीति में हूँ लेकिन मैं चुनावी राजनीति में नहीं जाना चाहता हूँ।
शिवसेना के वरिष्ठ नेता श्री सुभाष देसाई का मत है,
उनकी जो विचारधारा है वो हिंदुत्व के प्रति जुड़ी हुई है और जहाँ जहाँ हिंदुत्व का कार्य खड़ा हो जाता है वहाँ पहले पहले आने में श्याम अग्रवाल जी बड़े आगे रहते हैं। फिर वो किसी धर्मात्मा का प्रवचन या मार्गदर्शन हो, किसी धार्मिक कार्य का आयोजन हो, या तो फिर राजनीति से जुड़ी हुई हिंदुत्व की बात हो, श्याम अग्रवाल पीछे नहीं हटते, वो आगे रहते हैं और लीड करते हैं। तो ये इनकी विशेषता रही है। अपनी जो धरोहर है, अपनी परंपरा है, हमारी संस्कृति है, वो हिंदुस्तान की सारी बातों पर एक दृढ़ विश्वास रखते हुए वो कार्य करने में आगे रहते हैं।
Goregaon sports club doctor Shyam Agrawal के पुरुषार्थ और दृढ़ निश्चय का जीता जागता कीर्ति स्तंभ है। आज गोरेगांव स्पोर्ट्स क्लब की गिनती मुंबई के श्रेष्ठतम क्लबों में होती है। पांच वर्ष पहले यहाँ केवल एक उबड़ खाबड़ मैदान था। Dr. Shyam Agrawal ने जब इस क्लब का नेतृत्व संभाला तब इसके निर्माण के लिए धन राशि संग्रह करके इन्होंने एक कीर्तिमान रचा। आज गोरेगांव स्पोर्ट्स क्लब के भव्य संकुल में वे सब सुविधाएं हैं जो किसी भी अति आधुनिक क्लब में हो सकती हैं। अपने पूज्य पिता स्वर्गीय श्री चंद्रभान जी के पद चिन्हों का अनुसरण करते हुए Dr. Shyam Agrawal की धार्मिक कार्यकलापों और यज्ञादि अनुष्ठानों में भी असीम आस्था है। मुंबई का ऐसा कोई भी धार्मिक अनुष्ठान नहीं है जिसमें इनकी सक्रिय भूमिका और सहयोग न रहा हो। वर्ष उन्नीस सौ पिचानवे में केशव सृष्टि के लिए पूज्य आचार्य श्री धर्मेंद्र जी महाराज का श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में गोरेगांव स्पोर्ट्स क्लब की भूमि पर तुलसी पंचशती समारोह, वर्ष दो हज़ार तीन में वात्सल्य ग्राम वृंदावन धाम के लाभार्थ बांगुर नगर गोरेगांव में दीदी मां साध्वी रितंभरा की कथा का आयोजन, राम मंदिर के जीर्णोद्धार के लिए आचार्य श्री धर्मेंद्र जी महाराज द्वारा श्री राम कथा का आयोजन, स्वामी श्री राम भद्राचार्य जी महाराज की कथा, ऐसे अनेकों आयोजनों में डॉक्टर श्याम अग्रवाल की अग्रणी भूमिका रही है। भारत की आध्यात्मिक एवं धार्मिक चिंतन धारा में अटूट विश्वास रखने वाले डॉक्टर श्याम इस समय विश्व हिंदू परिषद के अखिल भारतीय सेवा प्रकोष्ठ की कार्यकारिणी के माननीय सदस्य हैं और धर्म प्रचार में भी अपना विनम्र योगदान दे रहे हैं। स्वामी विवेकानंद के प्रागट्य दिवस पर जन्म लेने वाले डॉक्टर श्याम अग्रवाल के जीवन की जय यात्रा का हर कदम उनके दृढ़ निश्चय एवं अदम्य आत्मविश्वास का प्रमाण है और आज वे समाज के मुकुटमणि के रूप में सुशोभित हो रहे हैं। डॉक्टर श्याम अग्रवाल का बहुआयामी, सर्वस्पर्शी, सर्वानुरागी व्यक्तित्व आज के आधुनिक युग में बेमिसाल है, जिसमें पुरातनता और आधुनिकता का अद्भुत संगम है। आठ भाई बहनों में तीसरे डॉक्टर श्याम ने अपने सभी भाई बहनों को हर प्रकार से सहयोग देकर उन्हें मजबूती प्रदान की है। अपने अनुज डॉक्टर सुनील अग्रवाल को कैंसर विशेषज्ञ के रूप में विकसित किया और उसे भी समाज सेवा की प्रेरणा दी है। वे दो बड़े प्यारे बच्चों चिरंजीव धवल
Uh, first of all, happy birthday, Papa. Uh, thank you for supporting me in each and every moment of my life. And you are the best, Papa.
एवं आरती के आदर्श पिता हैं।
हैप्पी बर्थडे पापा। पापा, मैं आज आपसे वादा करती हूँ कि मैं आप ही की तरह एक बहुत कामयाब डॉक्टर बन के दिखाऊंगी।
वे एक सुयोग्य पुत्र हैं, भाई हैं,
हम सब भाई बहनों में वो तीसरे नंबर पर हैं, परंतु उनकी भूमिका हमारे परिवार में हमेशा मुख्य रही है। उन्होंने हम सबको बहुत प्यार दिया है। हम इस शुभ अवसर पर भगवान से प्रार्थना करते हैं उनकी उम्र लंबी हो और सुखी रहें और खुश रहें।
भैया के लिए मैं कहना चाहूँगी, जैसे भैया ने घर परिवार में प्रधान की भूमिका निभाई है, उसी तरह वह देश में भी समाज में भी प्रधान की भूमिका निभाते रहें। और मेरी एक ख्वाहिश है कि वो प्रधानमंत्री तक पहुँचे, राष्ट्रपति तक पहुँचे।
पति हैं
Many happy returns of the day. भगवान की कृपा से हमारे पास सब कुछ है। यदि आप जीवन में कुछ और करना चाहें तो मैं और हमारे बच्चे आपके साथ हैं।
और साथ ही समाज के विनम्र सेवक हैं, जिनका आदर्श वाक्य है, देश हमें देता है सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखें। उनके इक्यावनवें जन्मदिन के अवसर पर हम यही कामना करते हैं कि वे शतायु हों और अपने निर्मल निश्चल व्यक्तित्व से इस बेहाल समाज को अपनी सेवा और नेतृत्व से निहाल करते रहें। आज समाज को ऐसे ही विवेकानंदी सत्पुरुषों की आवश्यकता है जो समाज में उठ रही सुनामी लहरों से समाज की रक्षा कर सकें।
स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तारक्षौ अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु।
ॐ शान्ति शान्ति सर्वारिष्ट शान्तर्भवतु।